इस साल मुर्गनक शित्र में अच्छी बारिश होने की कारण किसान अपनी खेती में बुआई के काम में लगे है मौदाक शित्र में धान की फसल प्रमुक है लेकिन पिछले 3-4 सालों में तालुका में कपास की भी फसल बड़े पैमाने पर ली जाती है पिछले 2 दिन में अच्छी बारिश होने की चलते कई किसान धान और मिर्ची के पौधे तयार करने में लगे है धान और मेचिपी की बुआई चुलाई महने में की जाती है लेकिन बारिश अच्छी होने के कारण कई किसानों के कपाल स्थुर की बुआई शुरू कर रहे हैं आज कल कई किसान ट्रैक्टर द्वारा खेती की मशागत करती नजर आते हैं लेकिन इस साल बीजल के दाम बढ़ने के कारण मशागत के लिए ट्रैक्टर का उभयोग करना भी छोटी किसानों कुम्हेंगा पढ़ रहा है। लेकिन इस साल बढ़ रहा है।